जिस स्कूल में सुखविंदर सिंग सुखु ने दसवीं तक की पढ़ाई की, आज उसी स्कूल में वो मुख्य अदिती बन कर पहुंचे, आज उनका छोटा शुमला सरकारी स्कूल में पहुंचने पर भव्वे स्वागत किया गया, साथ ही उनके साथ पढ़े, दोस्तों को भ उनको भी समानित किया गया, स्कूली बच्चों ने इस अवसर पर रंगारंग सांस्कृतिक कारिक्रम भी आयोजित किये, मुख्यमंतरी सुखविंदर सिंग सुखु ने कहा कि एक सरकारी स्कूल से पढ़ा हुआ व्यक्ती भी मुख्यमंतरी बन सकता है, इस बात को ध्यान म रखते वेवे, वो बच्चों की मनोबल को बढ़ाने के लिए स्कूल में पहुंचे हैं, सरकारी स्कूलों में पढ़े लिखे शिक्षख होते हैं, वहीं अच्छे पढ़ाई होती है, लेकिन देखा देखी में लोग आज नेजी स्कूलों का रुख कर रहे हैं, हिमाचल में डे बॉर्डिंग स्कूल भी शुरू किये जाएंगे ताकि स्करटकारी स्कूलों की प्रतीर लोगों का जुकाओं हो सके निदर्शा कुछ शिक्चा मादेज है हमारा आगी शिर्मादी सवीतरी देवी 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 जिंसे और इसके बाद प्रता है और सुना है लोगों से जैसे बच्चे नठखट होते हैं यही वह इसी नठखट से आत्यम भाव रमिश्वर्मा जी पुपेजर कवर जी बाहसाब माय कृष्छन जी और उमके पिछे के वानम जी इस दॉक्तर अविशेख जैन जी प्रवार बीजर हो खभार भुर किया है मैं पहली से दस्वी कक्षा तक इसी स्कूल में पढ़ा हूँ अब तो स्कूल का नक्षा थोड़ा सा बदल गया है तब तो पराने ब्रीटीश स्टैम का स्कूल का होता था और मैं इसलिए आया हूँ क्योंकि ये गौर्णमेंट स्कूल है और मैं खुद गौर्णमेंट स्कूल से पढ़ा हूँ तो बच्चों में भावना है होती है कि हमारे स्कूल से कोई अगर बन गया किसी मुख्या मंत्री की कुर्सी पर पहुंच गया मंत्री की कुर्सी पर पहुंच गया अब धायक बन गया किसी भी समाज के किसी भी शेत्र मे जाए कुछ बन जाए तो इसको अपने स्कूल की खुशी होती है जब मेरे पास टीचर आए तो मैंने कहा कि मैं बच्चों से भी मिलूँगा ताकि बच्चों को ये पता लगे कि हम गौर्मेंट स्कूल से पड़े हुए हैं और अगर जीवन में देड इच्छा शक्ती हो तो आप जीवन में कहीं भी आगे बढ़ सकते हैं तभी मैंने अभी इन से प्रिंसिपल मैं से कहा कि पहले सबसे पहले बच्चों को बठाओ जिनके लिए मैं आया हूं और हमारे काफी राजनिती कार्यकात्ता आगे थे और जो मेरे ओल्ड स्टूड्स के फ्रेंड है जो क्यु को कि यह ह shap सबस्प्किर है यह मैं सबस्क्राइब बच्चों के कंवें फोले कि इुकुल हो ने फिर्जव दो flor कर रहे है जिसमें हमारी यह इक गरंटी है यह उसको हम शुरू कर रहे है ताकि लोगों बच्चों में कॉन्स वरे वो ग्रवर्मेट्स में मौन तो सब इस्वास इतना होगा कि आने वाले समय में भविश्य की चुनूतियों का वो सामना कर सके।